हेलो दोस्तों, कैसे हो? दोस्तों आज 27 फरवरी 2019 है और आज बुधवार को पेट्रोल डीजल के ताजा भाव, सोने चांदी के ताजा भाव, साथ ही में आज की तीन बड़ी खबरें आपके लिए हाजिर हैं। दोस्तों आपको बता दें जो आज तीन बड़ी खबरें आई हैं वो आपके लिए बेहद जरूरी है अगर आप एक भारत के नागरिक हैं। आपको बता दें इन तीनों ही खबरों से सीधे आपकी जिंदगी पर असर पड़ेगा, इसीलिए अपना थोड़ा सा वक्त निकालकर इन तीनों खबरों को ध्यान से वीडियो को थोड़ा सा भगाए बिना देख लें। अगर आप वीडियो को थोड़ा सा भी भगा देंगे तो हो सकता है कोई जरूरी जानकारी आप मिस कर देंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं और आपको बताते हैं। दोस्तों साथ ही में आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें, क्योंकि आपका लाइक शेयर ही हमारी मेहनत का फल है। दोस्तों आपको पेट्रोल डीजल सोने चांदी का ताजा भाव बताने से पहले आइए वो तीन बड़ी खबरें बता देते हैं। आज की पहली खबर कि जरा सी गलती से आपका एटीएम कार्ड हो जाएगा हैक, ऑनलाइन शॉपिंग में बरतें ये सावधानियां। जी हां दोस्तों, फिर से एटीएम को हैक को लेकर और जो लोग ऑनलाइन ट्रांजेक्शन करते हैं उन लोगों को लेकर एक बड़ी खबर आई है। आपको बता दें हैकरों ने एक नई तकनीक से लोगों को ठगने का काम शुरू किया है। आपको बता दें इस नई तकनीक का नाम फॉर्म जैकिंग है। फॉर्म जैकिंग एक वर्चुअल एटीएम स्कीमिंग तकनीक है जिसके जरिए साइबर ठग ऑनलाइन वेबसाइटों को टारगेट करते हैं और वो वेबसाइट में कुछ ऐसे खतरनाक कोड डाल देते हैं जिससे आसानी से ग्राहकों की बैंक डिटेल उनके हाथ लग जाती है। जब ग्राहक प्रोडक्ट सिलेक्शन के बाद परचेजिंग पर जाता है तो अपना एटीएम डिटेल भरता है, उसी दौरान हैकर वो जानकारी उड़ा लेते हैं और उसका खाता खाली कर देते हैं। आपको बता दें बीते साल इस तरीके से करीबन अरबों डॉलर का चूना लगाया जा चुका है बहुत सारे लोगों को। इसीलिए आप कहीं पर भी ऑनलाइन अपना एटीएम देते वक्त ये जरूर चेक कर लें कि वो जो साइट है और जिस डिपार्टमेंट के जरिए आप पेमेंट कर रहे हैं वो पूरी तरीके से सिक्योर है या नहीं। आज की दूसरी खबर कि मात्र दस हजार रुपए में मिल सकता है Xiaomi का 48 मेगापिक्सल कैमरे वाला ये फोन इस हफ्ते हो सकता है लॉन्च। जी हां दोस्तों, आपको बता दें चीनी स्मार्टफोन निर्माता कंपनी Xiaomi अपने नए स्मार्टफोन Redmi Note 7 को इसी हफ्ते 28 फरवरी को भारत में पेश करेगी। खबर है कि इस फोन में 48 मेगापिक्सल का कैमरा होगा और इसकी कीमत मात्र दस हजार रुपए होगी। आपको बता दें इस फोन में जिस तरीके फीचर दिए जा रहे हैं और जिस तरह का कैमरा दिया जा रहा है, इस तरीके से ये फोन बहुत ज्यादा सस्ता पड़ने वाला है। आज की तीसरी खबर कि मकान खरीदारों को राहत, निर्माणाधीन मकानों पर जीएसटी घटकर पाँच परसेंट हुआ और किफायती घरों पर एक परसेंट हो गया है। जी हां दोस्तों, जो मकान खरीदने वाले हैं उन लोगों के लिए बड़ी खुशखबरी आई है। आपको बता दें जिन मकानों पर बारह परसेंट जीएसटी लगता था उसे घटाकर पांच परसेंट कर दिया गया है और जिन किफायती घरों पर यानी छोटे मोटे घरों पर जिन पर आठ परसेंट का जीएसटी लगता था उसे घटाकर सिर्फ एक परसेंट कर दिया गया है। सरकार की तरफ से आम लोगों को, जो भी लोग घर खरीदना चाहते हैं उन लोगों को बड़ी खुशखबरी दी गई है। तो दोस्तों आइए अब आपको पेट्रोल डीजल सोने चांदी का ताजा भाव बता देते हैं। दोस्तों बात करें पेट्रोल डीजल के ताजा भाव की तो आपको बता दें पिछले छह दिनों से पेट्रोल डीजल के दामों में लगातार बढ़ोतरी चल रही थी। पिछले छह दिनों से पेट्रोल डीजल के दाम बहुत तेजी से बढ़ाए जा रहे थे, लेकिन आपको बता दें लगातार छह दिन दाम बढ़ने के बाद आज बुधवार को यानी कि 27 फरवरी 2019 को पेट्रोल डीजल के दाम स्थिर रहे हैं। अभी आपको राजधानी दिल्ली में एक लीटर पेट्रोल इकहत्तर रुपए छियासठ पैसे का मिलेगा। वहीं बात करें डीजल की तो अभी आपको राजधानी दिल्ली में एक लीटर डीजल छियासठ रुपए बानवे पैसे का मिलेगा। साथ ही में बात करें देश के आर्थिक राजधानी मुंबई की तो मुंबई में पेट्रोल के दामों में नौ पैसे की बढ़ोतरी हुई है। इस बढ़ोतरी के बाद आज बुधवार को मुंबई में पेट्रोल की कीमत सतहत्तर रुपए उनतीस पैसे प्रति लीटर हो गई है। वहीं बात करें मुंबई में डीजल की तो अभी आपको मुंबई में एक लीटर डीजल सत्तर रुपए दस पैसे का मिलेगा। बाकी आप अपने शहर या अपने गांव या अपने जिले का पेट्रोल डीजल का ताजा भाव इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक द्वारा जाकर देख सकते हैं। हम आपको इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में एक लिंक देंगे। आप ताजा भाव देखने के साथ साथ ये भी जान पाएंगे कि आपके गांव में, आपके जिले में, आपके शहर में पेट्रोल डीजल के दाम कितने घटे हैं या कितने बढ़े हैं। बात करें सोने चांदी के ताजा भाव की तो आपको बता दें बीते दिन दिल्ली के सर्राफा बाजार में सोना साठ रुपए सस्ता हुआ है। साठ रुपए की नरमी सोने पर दर्ज होने के बाद अभी दस ग्राम सोने की कीमत दिल्ली के सर्राफा बाजार में चौंतीस हजार पांच सौ तीस रुपए है। वहीं बात करें चांदी की तो चांदी पर भी एक सौ पिचानवे रुपए की गिरावट दर्ज हुई। चांदी एक सौ पिचानवे रुपए सस्ता होने के बाद अभी एक किलो चांदी की कीमत दिल्ली के सर्राफा बाजार में इकतालीस हजार चार सौ पांच रुपए है। तो दोस्तों आज 27 फरवरी 2019 बुधवार को पेट्रोल डीजल सोने चांदी के ये ताजा भाव थे। उम्मीद करते हैं वीडियो से आपको फायदा होगा और जानकारी मिली होगी। तो फटाफट से वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें, क्योंकि आपका लाइक शेयर ही हमारी मेहनत का फल है। रोजाना की ताजा खबरों से अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करते हैं तो बेल का आइकन जरूर दबाएं। Thanks for watching.